दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल तफिल में दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ हीरो बीस 6 एस्प्रेंटर पलस जिसमें की स्टार्टिंग प्रोब्लम हो गया है उसका क्रेंट सही तरीके से नहीं आ रहा है गाड़ी में उसका प्रोब्लम जो है उस जिसमें की प्रोब्लम हो गया है क्रेंट का प्रोब्लम हो गया दोस्ता अब देख पारे होंगे इसमें क्रेंट नहीं आ रहा है सही तरीके से इसमें एक सेंसर आता है बैंक सेंसर जिसमें की प्रोब्लम हो गया है उस सेंसर को हम अगर चेंज कर देंगे तो सही तरीके से स् प्रब्लम हो रहा है अभी आपका पलक का जो तार है इसमें आपको देखाएंगे इसमें क्रेंट नहीं आ पाएगा अभी देख पारेंगे अभी हम इसका इगनेशन ओन कर दिये हैं यहां नीडल का पॉल चेक लाइट आई-3S इस्टेंट सब जल रहा है साही तरीके से आप हम यहां पलक में क्रेंट शेक करेंगे तो यहां पर जो में क्रेंट आता है जिसे गाड़ी स्टार्ट होता है उसका क्रेंट नहीं आ पा रहा है अगर इसमें क्रेंट अगर नहीं आएगा तो गाड़ी आपका कभी भी स्टार्ट नहीं होगा तो इसका जो प्रोब्लम है द दोस्तो आप देख पारे होसी का आप अब ऑंभी जेक खोल दीत हैют DO JO जेख electस्रर का फोल यह जेको बाद जैसे में पर करेंगे तो इसमें आप देख सेरह बैंक कर आप इसका अमें पुरा सई तरीके से आ रहा है अब गारी आप तुरन कीमें इसर्ट हो जाएगा दोस्तों आप जैसे यह बैंक सेंसर का तार जो है इसका हम अभी खोल दिये हैं आप देख पारेंगे इसका जो जैक है यहाँ पर हम खोल दिये हैं खोलने के बाद इसका इस्टार्टिंग जो है प्रोपर सही तरके से हो रहा है यह किक में गाड़ी पुरा से स्टार्ट हो रहा है उघनी बैंक सेंसर को लगा रहा है तो ही गाड़ी का प्रॉब्लम सोलफ हाईगा अगर अभी हम चलाना चाहें तो चलेगा लेकिन पर करने जो च्यक लाइट का व्ल है यह यह den बंद नहionoval में में नहीं दिख यद्युट इसका जो प्रॉब्लम होग था इसका काम क्या होता है सेंसर का हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे अगर एक मसले अगले viralus